पेडिएक अधर आपका आज की वीडियो और आज व जो विडियो में लेकर आए कि हस्की प्रशेशन अंके दी है मयूर ने और विडियो का टाइटल है वाई चैनल है वाई चैनल डोसें इन इंवेस्ट इन पापकिस्तान तो चली दिख लेते हैं यह वीडियो लिगिनोसे प प्सक्रिप्शन मिल जाएगा, सब्सक्राइब करें, लाइक करें फॉलो करें फिर से बाचीत करने के लिए मना रहे हैं, कि पाकिस्तान भारत के लिए सेंटरल एशिया का गेटवे बन सकता है, और पाकिस्तान से दोस्ती भारत के लिए फायदे का सौधा है, बात करें चाना और पाकिस्तान के ट्रेड रिलेशन्स और गहरी दोस्ती के बारे में, तो ऐसा क्यों है कि चाना के वर्ल्ट फेक्टरी होने के बावजूद पाकिसान अभी भी जादतर चीजों के लिए इंपोर्ट पर निर्बर है इस देश में आटो मोबील सेक्टर में मैनुफाक्टरिंग ना के बराबर है टेक्स्टाइल के शेत्र में पाकिसान को अभी भी केवल रॉम मेटिरियल के लिए ही जाना जाता है इलेक्ट्रोनिक्स की मैनुफाक्टरिंग अभी भी ना के बराबर है अब इतक पाकिस्तान में सैटेलाइट्स की मैनुफाक्ट्रिंग टेकनोलिजी नहीं है और आज भी एजूकेशन के मामले में पाकिस्तान कहीं पीचे है इतने सालों की गहरी दोस्ती के बाद भी पाकिस्तान का इंफरस्ट्रक्चर लगबग वैसा ही है जैसा की एक दशक पहले था और जो भी इंफरस्ट्रक्चर इतने सालों में बना है उसमें पाकिस्तान का ना के बराबर ही हाथ है आज बात करेंगे उन reasons के बारे में जिनकी वज़े से चाहना अपनी manufacturing पाकिस्तान में नहीं करना चाता और आज भी पाकिस्तान में ज्यादतर चीज़ें manufacture होनी के बजाए चाहना से import की जाती हैं पहला reason है पाकिस्तान का infrastructure किसी भी manufacturing facility को लगाने के लिए कुछ basic चीज़ों की ज़रुत होती है जैसे fixed voltage supply, water supply और industrial drainage की अगर चाहना को पाकिस्तान में कहीं भी factory लगानी हो तो पहले उस जगे को इन तीनो basic चीज़ों के लिए develop करना पड़ेगा नतीज़तन factory setup कॉस्ट में कई गुना खर्चाएगा पाकिसान की labor cost आज भी काफी कम है लेकिन labor skills की कमी आज भी पाकिसान को manufacturing के मामले में काफी पीछे धकेले हुए है और यही वज़ा है कि लोगों को किसी काम के लिए train करना पाकिसान में import करने से जादर मुश्किल है तीसरा reason है चाना का self interest चाना शुरू से ही किसी भी देश को manufacturing के मामले में आगे बढ़ने नहीं देना चालता और इसलिए manufacturing के नाम पे चाना किसी भी दूसरे देश में केवल assembly ही करता है और basic components और parts की manufacturing अपने ही देश में रखता है भारत में invest कर रही सभी Chinese companies भी इसी principle पे चलती है और इसलिए mobile phones की पेला scheme में किसी भी Chinese company ने participate नहीं किया क्योंकि इस पेला scheme में भाग लेने का मतलब होता है parts और components को भारत में manufacture करना जिसके लिए Chinese companies कभी भी तयार नहीं होती पाकिसान में भी चाना manufacturing के नाम पे केबल mobile phones की assembly ही करता है क्योंकि Chinese company अपने competition में पाकिसान को खड़ा नहीं करना चाती चौथा point है geographical reason ये बात सही है कि पाकिसान एशिया में ऐसी जगे है जिसके borders या तो भारत जैसे बड़े market से लगते है या फिर ऐसे कई देशों से जहां चाना से सामान पहुचाना बहुत महेंगा पड़ता है जैसे अफगानिस्तान, इरान और तुर्कमेनिस्तान चाना इस बात को जानता है कि अगर पाकिसान में manufacturing शुरू हो गई और चाना का पाकिसान पर dominance कम हो जाएगा ये भी रीजन है कि चाना खुद पाकिसान में manufacturing स्टार्ट नहीं करना चाता जिससे पाकिसान हर छोटी चीज के लिए चाना पर निर्बर रहे छटा रीजन है पाकिसान की जनता पाकिसान के लोग किसी भी देश के product से पहले चानीज चीजे लेना ज़ादा पसंद करते हैं और ये भी एक वज़य है कि foreign companies चानीज products के डर की वज़य से पाकिसानी market में नहीं आना चाती है पाकिसान ने इससे पहले भी भारत की दरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा के अपनी पीट दिखाई है और इस बार भी पाकिसान की ये दोस्ती शायद किसी गेम प्लान का एक हिस्सा हो और एक गेम प्लान किसी और देश के दिमाग की उपज हो और अगर ऐसा है तो इस बार भी पाकिस्तान को एक जूटी दोस्ती महगी पड़ सकती है और शायद पिछली सभी बार से कही जाद महगी इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना पाकिस्तानियों की आँके खोली जाए और उन्हें सचाई दिखाई जाए कि पाकिस्तान की एकॉनमी का असली दुश्मन कौन है और पाकिस्तान के लिए क्यों जरूरी है अपने पैसे को सही जगे इंवेस्ट करना अगर पाकिस्तान इस बार सही और गलत के बीश के फर्क को समझने के बाद दोस्ती का हाथ आगे बढ़ा रहा है तो हम इसका स्वागत करते हैं क्योंकि हमारा भी ये मानना है कि पाकिसान भारत के लिए सेंटरल एशिया का एक गेटवे बन सकता है और पाकिसान के थ्रू मेडिन इडिया प्रोडट्स पूरे एशिया और यूरोप तक असानी से पहुच सकते हैं लाइक की बिना मच जाएगा अगर आप इस वीडियो को यहां तक देख चुके हैं इस वीडियो में कही गई सभी बातों से अगर आप भी सहमत हैं तो कमेंट सेक्शन में हाँ ज़रूर लिखेगा और अगर आप सेहमत ना भी हो तो भी अपना रिजन कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़िएगा आपका हर कमेंट हम पढ़ते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई मेडियो को लाइक करें और चैनल को सब्स्राइब करने के बाद बेल एकन दबा दीजे जिसने वाली सभी मेडिन इंडिया वीडियो के बारे में आपको तुरंद नोटिफिकेशन्स मिल सकें धन्यवाद चैहिन बात करेंगर आज इस वीडियो के तो नोट आपके मुल्क में इन्वेस्मेंट होना मैनुफेक्टरिंग प्लांट होना बहुत ज्यादा ज़रूरी है आज के समय में और हम लोग अकसर अपनी वीडियो में यह सारे पॉइंट्स डिसक्स कर चुको है कि पाकिसानियों की क्या क्या प्रॉब्लम है यहां पर किस तरीके से मैनुफेक्टरिंग के लिए कोई प्लांट ही नहीं लगाया जाते ना ही लोकल जो हम कहेंगे के इंडस्ट्रीज है जो छोड़ी पहले इंडस्ट्रीज यहां पर हुआ करती थी वो सारी कैसे खतम हो की बनती थी चीजें जो के पाकिसान के ज्यादा अच्छी और मतलब मैयारी समझी चाहती थी और लोग तब वो इस्तमाल भी करते थे बट अभी एक ऐसी वेव आई है इस जेनरेशन में यह हम कहेंगे कि इस तरीके से इनको ट्रें कर दिया गया है कि एक वाकिय में स्टेट आपके बना लिए कि आपको जो भी चीजे इस्तमाल करने हैं को सब आपकी इंपोर्टेट चीजें होनी चाहिए असर में यह अभी से नहीं एक बड़े लंबे अर्से से चीज चलती यारी क्योंकि अगर हम बच्में बात करें तो हम नो डोट देखें हैं ऐसे इसी फैक्ट च्टार आपकर चोट करें लेकिन गया किया गया कि पॉर्मिन इस तरह की बनाएं के जो कारोबार थे वह भाग गये कोई की Sni कि यह एक इसी गुवर्मेंट्स जिनमें सुनने को मिला कि बहुत सारी टेक्स्ट्राइल की इंडुस्ट्रिय जो पाक्सान से उठके बांगलादेश चली गहीं तो यह बात वोलूगी कि ना कि आपके लीडर्स का वह वियन ही नहीं कि अपने लोगों किस तरीके से कंपनसेट करना है या उनको किस तरीके से एक स्किल्ड लेबर की तरफ लेकर आना है यह भी आपकी बात सी है दूसरा कोई प्रॉपर प्लैनिंग नहीं है अगर मैं बात करूं पहले क्या होता था कि गुज्रावाला की बात करें लोग जो है गुज्रावाला जाते थे जो क्योंकि वो जो है एक इंडस्ट्रियल एरिया है वहां पर आपके अगर टाइल्स की बात करें वाश्रूम आइटम बात करें तो वहां पर वो काफी ज्यादा बनती है लेकिन अब अगर ऑगर अगर देखा जाए तो चाइना का क्योंकि काफी ज्यादा ट्रेंड वो लोगों के सरपे बहुत सब्सक्रावाइब लोकल चीज़ों को लोग इतना पूछते नहीं है फिर उसके बाद में बात करना चाहूंगा यहां पर कपड़े की बात करना चाहूंगा फैसलाबाद जो है वो जो है टेक्स्टाइल के हवाले से बहुत सब्सक्राइब पहले के आता था लोग फैसलाबाद से कपड़ा लेने जाते थे अब फैसलाबादी लोग लोहोर से आपी भी बहुत कपड़ा बन कर आता बन कर दो कर लोकल बजार होते हैं आपको पाकिस्टान का बनावा नहीं वह यह तो आपको इंडियन मिलेगा या चाइन जी जिसे के गर्मियों में आपको बैनने वह आपको मिल जाएंगे और तो वाले भी आपको मतब पैसलाबाद मेजिती भी टेकस्टायल कंपनीज है वो बनाती है और लोकल मार्केट में आपको मिलते है एक जो लोकल ब्रैंड्स है उनकी अपने एक हम के लिए प्लांट्स बने हुए वो अपने तरीके से एक अच्छा क्वालिटी वाला अपको प् बाकी दुनिया भी घूम कर आये होते हैं और उनको पता होता है कि लोगों की क्या सोच है या किस तरीके से इंटरनाशनली जो मैटर्स है वो चलते हैं उनको यह नहीं पदा कि चाएना अगर इस तरीके से इस स्ट्राटेजी से चल रहा है कि वो हर चीज में अपना फाइद पर चीज में बहुते हैं डिफरेंट कंट्रीज के लिए खोल दी जैसे इंडिया का रस्ता जो है वो अफगानिसान के लिए और एरान के लिए क्योंकि बाइरेल तो नेक्ट है ना खोल दिया जाए यूरप तक मार्केट को जो है परोच दी जाए तो पाकिसान इससे भी ब करना जरूरी है सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि यहां पर कोई भी चेंज आदा लोग ईजिली इसको मतब डाइजस नी करते है उसके पार साथ और दूसरी चीज है कि अभी लोग जो है वो किस चीज में पड़े में खाने पीने में बिजली के बिल देने में पानी में क marshmला है विसकली मैं यहां बहुत कहना चाहूंगा कि लोगों को अवरेटनेस अलेकिन में यूनिटी नहीं है नहीं पता गाै यह में लोगों की ज 없 दैना इसक्रिशन करतीयन की तो मुच्शिफ नहीं करते हैं जब आदको फिसी से बात करते हैं चिजली को पता सब कुछ है क सब कुछ जानते है क्या हो रहा है किस तरह हो रहा है क्यों हो रहा है लेकिन पिर Information आ थे लेकिन अगर बात करें कुछ यह यह कि एक्शन एक्षर मुद्दा उसके लिए कभी बाहिर इस बाहर यहां पर लाइनों में लगे रहेंगे और उनको यह नहीं पता कि हमारी बेसिक जो नीज हैं उनको पूरी करने के लिए या हमें जो फसिलिटीज चाहिए एक अच्छे लाइस्टाइल के लिए उसके लिए हमें बाफिन निकला है लेकिन बाकी आक्टिविटीज के लिए पता नीं इनके पास तो आपको ल आ पदितने के टी Commission सेनीकिस कि करें तो हम लोग जितना हो सकता है हम लोग को समझाने की कोशिश करतें हैं हमारे मतलब इनके साम भाश्येत करते हैं हम कोशिश करतें कि हमनों की सोच के जरूढ़ी है क्योंकि ऐसे ही है जब आप एक इनसान चैत्ति दूसरे इंसान देखता है और वो अपने बराबर कभी भी किसी को नहीं आ रहा है तो वो मिडल एस्ट को किसी ना किसी तरह ग्रैब कर है कि उसकी मार्किट पे असानी से रसाइप की जा सके किए पहले देखा जाए तो काफी उपर से चायना को होकर आना पड़ता है जिसमें कहीं मुलकों के बीच से गुजर के वो फिर मिडल इस में पहुंचता है लेकिन अगर देखेंगे पाकिसान से डिरेक्ट मिडल इस का रस्ते हैं तो काफी सस्ता माल पड़ेगा यहां पर मैं बस यही कहना चाहूंगी कि आई विश के पाकिसान के लीडर्ज और पाकिसानी अपनी जिग्रा कर सकेगा I hope कि यह चीजें लोग को समझ में आजें क्योंके यह समझना बहुत जरूरी है और जब तक लोग इन चीजों को नहीं अंडर्स्टाइंड करेंगे मुझे नहीं लगता कि हमारे मुल्क जो है वो किसी भी साइट पर यानिके महम केंगे कोई पॉसिटिव अप्रो जाता है लेकिन मैं यह वाँ सोचती हूं कि अगर उनका यह मोटिव है कि अगर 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 अच्छी तरीके से लेना चाहिए तो मैं गूंगी यह बहुत ही पॉसिटिव प्रोच होनी चाहिए कि आपको अपने लोग का सोचना बाकी मुल्कों को छोड़ आप अपने नेबर्स के साथ अच्छे तरीके से रे वेल गाइज यह तो तही मारी आठकी वीडियो आपका क्या सोचने से बादे में जुरूब दाएगा कॉमें सेक्षिन और अगर में दे एजाद मारी वीडियो से लिगा चानल सब्स्राइब चानल सब्स्राइब करें आ